हालो फूरी जैसे कि आपको पता ही है कि हमारे चैनल पे 30-30 वीडियो चैलेंज चल रहा है और आज है डेफाई आज की हमारी रेसिपी है पापड़ चाट तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं इसके लिए हमें चाहिए पापड़ इसे हमें हाफ कट करना है और पैन में अच्छे से रोस्ट कर लेना है इसके बापड़ रोस्ट हो जाने के बाद अच्छे से रेस्ट करना है कौन शेप बना लेगी है कि बी केरफुल क्योंकि पापड करम होता है तो फिर बहुत केरफुली हमें इसे कौन शेप में बनाना है और यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने सभी पापड को कौन शेप में बना लिया है इन कौन को हम ग्लासेस में रखेंगे फिर इन सभी में हमें एक टीजपून प्यास डालना है प्यास को मैंने बारिक कट कर लिया था इसके बाद एक एक टीजपून शिम्ला मिल्च फाइनली चॉप्ट टोमाइटोस और इसे थोड़ सा स्पाइसी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर थोड़ सी ग्रीन चिली भी इसमें डाली है इसमें अब डालते हैं हरा धनिया और चट पटा बनाने के लिए उपर से चाट मसाला स्प्रिंकल कर लेती है इसे और भी डिलिशियस बनाने के लिए हम इसमें डालेंगे बारिक सेव और थोड़ा थोड़ा लेमन जूस अब हम इसमें डालेंगे नाल मिल्च पाउडर थोड़ा सा पापड का चूरा इसके उपर फेल से थोड़ा सा धनिया आप देख सकते हो इस दिखने में कितना डिलिशियस लग रहा है आप इसे स्नैक्स में ज़रूर ठ्राई कीजिए क्योंकि बहुत आसानी से बन जाता है इसे के साथ बहुत टेस्टी भी होता है और मुझे कॉमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको इस रेसिपी कैसी लगी कल फील से मिलेंगे एक बहुत यम्मी डीश की साथ अब टाक दो लाक शेर और सब्सक्राइब एक अब्सक्राइब एक लाक एक अजाए उड़ था फोर फोर अपक्मि होगी डीश रेसिपी यापी बाई